हेलो दोस्तों, आप सब लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब channal पर। हेलो दोस्तों, आप सब लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब channal पर। मैं आज आपको बताने जा रही हूँ सम्राट अशोक के बारे में। सम्राट अशोक ईसा पूर्व तीन सौ चार से ईसा पूर्व दो थर्टी टू विश्व प्रसिद्ध एक एवं शक्तिशाली भारतीय मौर्य वंशज राजवंश के महान सम्राट थे। अशोक बौद्ध धर्म के सबसे प्रतापी राजा थे। सम्राट अशोक का पूरा नाम देवानाम प्रिय अशोक, राज राजा प्रियदर्शी देवताओं का प्रिय था। उनका राजकाल ईसा पूर्व 269 से 232 प्राचीन भारत में था। अशोक के पत्नियों के नाम। अशोक का परिवार, पति पत्नी। अशोक की पहली पत्नी थी देवी वेदिस महादेवी शक्य कुमारी। अशोक की दूसरी पत्नी थी कौरवकी द्वितीय देवी तीवल माता। अशोक की तीसरी पत्नी थी असंधिमित्रा आग्र महिषी। अशोक की चौथी पत्नी थी पद्मावती। अशोक की पांचवी पत्नी थी तिष्य रक्षिता। अशोक की संतान संतान देवी से पुत्र महेंद्र, पुत्री संघमित्रा और पुत्री चारुमती का जन्म हुआ। कौरवकी से पुत्र तेवर का जन्म हुआ। पद्मावती से पुत्र कुणाल का जन्म हुआ। धर्म विधर्म और भी कोई पुत्र का उल्लेख है। सम्राट अशोक के बेटे का नाम महेंद्र और बेटी का नाम संघमित्रा था, जिन्हें अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था। सम्राट अशोक के पुत्र का नाम महेंद्र, कुणाल और तेवल था, जबकि पुत्र पुत्री का नाम संघमित्रा और चारुमती था। अशोक ने बौद्ध धर्म के मिशनरियों के कर्तव्य को पूरा करने के लिए पड़ोसी राज्यों को और यहाँ तक कि विदेशी भूमि पर मिश्र मिशनरियों को भेजा। वह एक बौद्ध भिक्षु है और उन्हें श्रीलंका में बौद्ध धर्म लाने वाले के रूप में माना जाता है। कुणाल वहाँ सम्राट अशोक और पद्मावती के पुत्र थे। महारानी देवी या सिर्फ देवी सम्राट अशोक की पहली पत्नी थी और उनके तीन बच्चों में उनेंद्र, महेंद्र और संघमित्रा माँ थी।
श्रीलंका से जुड़ी लोक कथाओं की माने और भारतीय इतिहास को देखें तो दोनों ही जगह देवी के। कलिंग के साथ घातक युद्ध ने प्रतिशोधी सम्राट अशोक को एक स्थिर और शांतिपूर्ण सम्राट में बदल दिया और वह बौद्ध धर्म के संरक्षक बन गए। प्रमुख भारतविद ए एल बाशम के अनुसार अशोक का निजी धर्म बौद्ध धर्म बन गया, यदि पहले नहीं तो निश्चित रूप से कलिंग युद्ध के बाद। कलिंग का मुख्य क्षेत्र अब पूरे ओडिशा और उत्तरी आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्से को कवर करता है। अपने सबसे व्यापक विस्तार में कलिंग क्षेत्र में वर्तमान छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्से भी शामिल हैं, जो पश्चिम में अमरकंटक तक फैला हुआ था। प्राचीन काल में इसका विस्तार गंगा नदी के तट तक था। कलिंग की राजकुमारी कौरवकी जितनी सुंदर थी उतनी ही बहादुर भी। जब शाही परिवार पर विपत्ति आई तो वह उसके साथ भाग निकली। अगर ये video आपको अच्छी लगी तो इसे like and share and subscribe करिएगा मित्रों। धन्यवाद।